हलो दोस्तों, शटड़ी मून में आपका स्वागत है, विहार Фोरेष्टर की भरती से रेलेटेड काफी लोगों ने अपडेट मांग रखा है, काफी लोगों ने पूछा कि सर फोरेश्ट काट का तो बता दिये फोरेश्टर के बारे में बताईए कि इसका पर किरिया क्या होता है देखिए फोरेश्टर के बारे में आज हम बताएंगे इसके पिछले भरती यानि 2020 में जो भरती आया था इनका एज होगा कॉलिफिकेशन होगा वह दोनों भरती भरेंगे वैसे आपको इंटरमेडियर दोनों भरती के लिए चाहिए लेकिन एक्जाम के पैटर्न में काफी डिफरेंट है दोनों के तैयारी अलग तरीके से आपको करनी पड़ेगी तो आज हम सबसे पहले कुछ एक् कि अबोटों देखने को मिलेंगे इसे प्या कहा जाता है इसे कहा जाता है जो कहते हैं इंटरमीडियर जाये आप लोग एक जैसा ही अप का होता है हम बात करते हैं सब्सक्राइब के तोटल अगर हम बात करें एक चीज में आप लोगों को यहां पर बता देता हूं से संमझने के कूशिस कीजे घर राब लोग पूछना चाहेंगे कि सबूक्ष यहतना से पूरा डिटल्स इस भरती के बारे में कल वीडियो लेकर आऊंगा सुलेबस बिसकल कौन कौन फॉमिस में भर सकता है कौन नहीं बर सकता है आज से पस्कौर पर बात करते हैं पस यहां पर थोड़ा बात याद रख लिए यहां पर सव कोशन इसमें भी पूछा जाता है और य क्याई महिने से तीन महिने आपको समय मिलेगा तयारी करने के लिए यह सो जो प्रस्ण होते हैं इसमें आप देखेगा जिक्य का तक यह कौन से अस्तर का होगा टेंथ अस्तर का होगा और जिक्क्य करेंट मिला लिया जाए 15 कोशन होता है जो चार नमर्स अगर गुणा किया इसमें तॉसके बाद आपको ध्यार मारकना चीए कि यह कितना होगा इसे 35 कोश्ण का सकते हो है और फिर यहां पर देखेगा रिजनिंग का क्योशन होता है जो कि चार तुकुरा कीजिए गा यह भी साथ नंबर का हो जाएगा यहां बिभाएगा उमिटा यहांगे पर साइंस बेक्ग्रांड से होते हैं वह आपको फाईदा यहां पर देखने को उनको मिलता है क्या इसम नमानने सब लोग बनाएंगे जिक्कें हिंदी इंग्लिज और रिजनिंग बहुती आसान होता है बहुती आसान होता है लेकिन यहां पर सबसे महत्तों जो होता है आपको यहां समझनी की खुशिस है कि पचास कोश्चन जो आते हैं जो टोटल कितने को होते हैं दो सो माक्स होता है एक कोश्चन पर आपको चार माक्स है इसमें आपको कह सकते हो कि फिजिक्स होगा ही होगा और कमेस्ट्री कमेस्ट्री किता का होता है 15 कोश्चन होते हैं टोटल 4 से गुणा किया जाती है यहां पर साथ नंबर का यह हो जाता है पुछते हैं इसमें आपको चूच करना होता है या तो मैथ लो या तो बाइलोजी लो अब सभी का यह याद रखिए यह वाला जो सेक्षन है 50 नंबर का इसका 11 तक 12 तक आपको तैयारी होना चाहिए यानि इसमें आपको अच्छा खासा डिप जाकर कोशन पूछता है खासकर साइंस में भी तो हम देखें यहां पर दो सेक्षन हो जाता है या तो आपको मैथ लेना है या तो आप दूसरे में आपको ले सकते हो यह बायो ले सकते हो आप जिस बेग्राउंड से होगा वह बेग्राउंड होगे यहां पर मैं आपको बताओं कि मैथ कजर लेते हो तो य सबस्क्राइब करने को लोगे इसमें बढ़त बना पाते हैं यानि इससे बहुत अनुमितता देखने को मिले था इसलिए आपको जादा देखने को मिलेगा वह इसे मैं बता दूँ पाटिस्पेट किये थे इसका में यह एक्जाम होता इसका और इसी पर आपका मेरीटी भी बनता है बाकी जो फिसकल होता है फॉरेट गाट के जैसा ही होता है कल मैं इस पर डीटेल्स वीडियो लेकर आऊंगा तो आपको कितने में 400 निम्बर में आपका कटब बनता है निगेटिव वन थड है लड़कियों का कटब कम इसलिए जाता है क्योंकि लड़किया डरती है इसमें फॉर्म डालने से लेकिन मैं बताओं सबसे बेस्ट जोब है लड़किया फॉर्म आपको डालना चाहिए और से आप लोगों को सुचित कर देता हूं कि सभी आपका निमास, EWS, EWS, NCL, ये सभी चीज़े आप बनवाया कर अभी से रख ले रहीएगा क्योंकि भर्ती तो आ रहा है रोस्टेट क्लियंस जैसे ही होगा दोनों भर्ती एक साथ देखने को मिलेगा ठिक अब हम चलो देख देते है कि जो आपका फोरिष्टर का पिछला कर गया है ये कितना गया था तो जिनरल की अगर हम बात करें ठीक आनवे अपका टोटल लड़कों का सुच्छन नुगा था तो लड़कों का सुच्छन नुपान हुआ था इसमें अगर देखा जाए तो कॉप्स मिल कटेगरी तो आप देख सकते हूं कि 400 नंबर में 325 गया है यह क्लिप आ है बहुत से लोग मुबाइल लेकर चले गए थे अनिम्तता देखने का एक्जाम कैसे होता था आप लोग को जानती हो इसमें क्या बताने की ज़रूरत है फिमेल का 246.67 गया था क्योंकि नेगेटिब इसलिए पॉइंट में और फिडम फाइटर का 288 गया था यूर जिसे जेनरल कहा जाता है फिर हम बात करें EWS का 233 लोगों का सेलेक्शन हुआ था इसमें और इसमें 305 मेल का गया था फिमेल का 240 गया था और फिमेल का लगबग 200 कटफ गया था इससे भी ध्यान से देखिएगा इसलिए को भी आपको देखिएगा सेलेक्शन नहीं हुने का नहीं यहां पर साफ साफ आपको खाली दिखाई दे रहा है तो इकटफ नहीं दिखाई दे रहा है ठीक अगर हम बात करें EBC का तो EBC में टोटल कितना देखा जाए 49 तो टोटल नुचास लोगों का सेलेक्शन हुआ है जिसमें 304 गया है मेल का कटफ और आपको फिमेल का कटफ दो दो गया है अगर बीसी का टिकरी की बात किया जिसे आपको यह ओबीसी का ही फस्ट भाग तो EBC कहा जाता है इसका अगर हम बात कर के लिए 24 लोगों का जो सेलेक्शन हुआ इसमें 15 लोग के हैं 8 लोग लड़किया है 317.33 गया है मेल कटेईगरी का कटफ और 240 गया है आपका sensational कटफ और 2101.33 गया है freedom fighter का कटफ अगर हम बात करें विच्छे इसी काटेगरी में जो थिक तो आप देख सकते हों कि यह जो चैन किया गया है इसके अधार पर मैंने आपको बताया कि अलग-अलग जो कट अप गया है इस कटेगरी में इतना गया है काफी लोग पूछ रहे थे समझ में आ गया होगा आपको अभी भी देखें इससे तो ज़्यादा ही सीट रहना च देखेंगे इनके मंतरी भी जल्दी से रोश्टर क्लियंस करकर आपका भरती देंगे तो अगर आपको 12 लेवल पर दो अश्टार चमकाना है और 11 मतलब कि आप फोरेश्ट गाट वाला बनियेगा ठीक और इस जलवाईव भाग यह सबके अंतरगत आपका आएगा अगर माना जाता है फोरेश्टर का और काफी लड़के लड़किया गए भी है अच्छा जो भी कर रहें लेकिन देखने को मिला था इसमें कुई दूर रह नहीं इसलिए दिखिएगा काफी जादा दूस परभावित हुआ था लेकिन अभी भी आपको क्या करकर चलना होगा कि पैसे पड़कर आपको कोशन दगाने वाला यह सब देखते हुए साथ में जो 50 कोशन आएगा आप दिहार में रखिएगा जो कि आपको चूज करना होता है या तो आप फिजिक्स कमेश्टी तो सबका होगा उसके साथ या तो बायो चूज कर सकते हो या तो मैं चूज कर सक पूरा तो मैं इस पर बताने वाला हूं अज कटा देता हूं कि अधार आप लोगों को मिल जाएगा और यह दिखिए चुट्टी की दिनों में यह सब देखना कोई गलत बात नहीं है हर इसके जनकारी आपको रहना चीए कौन से भरती का बाता है और मैं सोचा कि चुट्ट कोशन आप सही कर सकते हो थोड़ा भी आपका हिंदी मजबूत होगा या प्रैक्टिस की होगे तो 15 का 15 जिक्ट्ट्ट के साथ आप सही कर सकते हो तो यह वाला प्रसंट के लिए आपको ज्यादा देने की ज़र्द निकों का स्लेबस 10 लेबल का ठीक और यह सभी का सभी आप कोशन सही कर सकते हो ताथ में अगर आप प्रसंट कोशन सही कर सकते हो तात में अगर आप अराम से अगर देखा जाए तो यहां पर आप कि पंदरा कोशन सही कर देते हो क्योंकि एक कोशन पूछा था कि आत्मत्या के थैली किसे कहा जाता है लाइस सुम को कहा जाता है और जिस तरीके से आप कर सकते हो कि सभी कोशन तेन से नहीं ते और 50% तक जाया था जिस तरीके से आप प्रेक्टिस कीजिएगा थोड़ा कि अराम से तुना स्थान मनत्वाइगा और रिसेंट समय में जो टूल्स की होंगे और आपको साइन से बेक्ग्राउंड से की होंगे उनका तेक्दम समझे के बहतरीन तैयारी होगा तो भी कर सकते हैं तो मेरे हिसाब से अभी से बेश्रण नीती मानकर आपको तैयारी करना पड़ेंगा प्रेक्टिस गाना पड़ेगा कंड़ात देखारा जाएगा रितरी तरीका से जितना भी भरती निकाले है उसके बारे में आपको जनकारी हौ हर एक चैस बताऊंगा और यहारती अपना अप्लाई करेंगे इस बार बहतर तरीकेस एक्जाम के आपके तयारी भी करना होगा अगर 12 लेबल पर मस्त जोब चाह रहे हो CSBC द्वारा तो CSBC द्वारा अभी तक सबसे मस्त जो जो दिया जाता है आपको यहीं दिया जाता है आपको याद रखेगा एक आपका पोरेश्टर का जिसे कहा जाता है वनपाल यह बताना था कट अब लोग देख चुके हो हमेशा टारेट असी प्लस आपको रहेकर चलना है काट फूट ध्यान में रखना यानि नेगेटिव खतम करकर तब जाकर अप यूवार में आओगे बाकी कटेगरी में आने के लिए 55 अब ही काम चलेगा कटेगरी में कम जाता है आपको पता होना चाहिए चलो फिर मिलेंगे और जितना सीख रहेगा उसका अनुसार ही से फस्कूर कट अब जाएगा अगले वीडियो में मिलते हैं तब तक अपना ध्यान रखिएगा बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-